आप लोगों की बहुत डिमांड रहती है कि जो आप हमें सस्ते घर हैं तो वो लेके आएं और प्राइस आपको आखिरी तक जाने की ज़रूत नहीं है आप हम प्राइस आपको पहले ही बता दे रहें और पुरा आप उसके बाद घर देखिए तो इस घर का जो प्राइस है वो मात्र आपको 26 लाख रुपए का घर है आज आपके बीच में हम 7500 स्क्वेर फिट के जो रो हाउसे हैं वो लेके आएं हैं और इसके अगर फ्रंट की बात करें तो आपको 15 इसका आपको फ्रंट मिलेगा और 50 इसका जो है गहरान मिलेगा अगर हम इस घर को अंदर से देखत फिट की आपको फूरी रोड मिलेगी तो एक बार इस पूरे घर को देखते हैं 1500 स्क्यार फिट का जो यह घर है अंदर से आपको पूरा घर दिखाते हैं किस तरीके से यह 1700 स्क्यार फिट का जो घर है वो बना हुआ नजर आएगा तो अगर हम बात करें इसके गेट की तो आ आप देखेंगे पूरा जो खुला एरिया आपको घर के बाहर ही दे रखा है तो आप यहाँ पे एक बड़ी गाड़ी अपनी कोई भी ला सकते हैं उसके बाद कोई भी बाइक पार कर सकते हैं और उसके बाद भी आपकी जगा छूट जाएगी अगर आप इसको लॉन बनाना आते हैं तो आप इसके अंदर बाइक लेके आ सकते हैं अगर आम इस घर के पहले कमरे की बात करें तो आप देखेंगे कि बाहर से ही पूरा जो कमरा है वो बाहर से ही आपको खुलता हुआ खुलेगा और देखेंगे कि अंदर से किस तरीके से यह जो पहला कमरा है वो बना ह हुआ है बढ़िया सा आप देखेंगे ऊपर फाल सेलिंग का काम जो वो हो रखा है पेंट और जो इस पर ड्राइंग है देखेंगे कि इतना खूबसूरत सा आपको पूरा नजार आएगा जो विंडो है आप देखेंगे कि विंडो बहुत ही अच्छी सी आपको जो इसमें व साला पेंट ये बिल्कुल भी नहीं है और जो स्विचेस है सारे बहुत अच्छी क्वाल्टी के हैं और आप देखेंगे पूरा लाइट सोगरा का इसमें उपर सारा काम जो है वो आपको होके दे रखा है अगर हम अंदर से इस घर को पूरा देखें तो ये पूरा खुला- 700 स्केर फिट का जो पूरा घर है वो आपको नजर आएगा बढ़िया सा घर आपको नजर आएगा यहां पे आप देखेंगे कि ओपन आपको पूरा जो है किचन मिलेगा आपको ये पूरा ओपन किचन नजर आएगा बढ़िया से यहां पे आपको सिंक मिलेंगे और नीचे पूरी तरीके से आप देखेंगे इसमें आपकी flooring हो रखी है और kitchen के पास में ही आप देखेंगे कि यहाँ पे आपको window जो है वो पूरी दे रखी है ताकि जो अगर आप exhaust fan लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं kitchen में आपको ventilation ताकि यहाँ पे बहुत अच्छे से रह सके इसके साथ ही देखेंगे यहाँ पे जो यह पूरा area है OTS का area आप देखेंगे ताकि घर के अंदर बढ़िया सी light जो है natural light जो है वो पूरी रहे तो इस तरीके से आप यह OTS का पूरा area देख सकते हैं जो यहाँ आप देखेंगे कि यह English style का आपको पूरा washroom नजर आएगा लगबग यह 7 fit तक आपको यह इस पूरे tiles नजर आएगे shower पूरा लगा हुआ मिलेगा आप इसमें गीजर भी आप लगा सकते हैं तो बढ़िया सा आपको यह पूरा washroom जो है वो आपको मिलेगा तो 26 लाग के budget में इस तरीके से देखा जाए 700 square feet 15 by 50 में आपको यह बढ़िया घर जो है यह पूरा दिखेगा आप देखेंगे कि यह दूसरा इस घर का जो room है बढ़ा सा आपको इसको bedroom की रूप में आप इस्तेमाल कर सकते हैं बढ़िया quality की सारी paint है और यहाँ पे आपको window मिलेगी इस तरह से आपको तागी यह जो आपके इस कमरे में पूरी जो natural light और हवा आ सके उसके लिए आपको जो window है यहाँ पे आपको इस bedroom में मिलेगी तो आपने नीचे से पूरा यह घर देखा है खूबसूरत सा पूरा घर है kitchen में भी देखेंगे आपको यह tiles जो है वो लगी हुई नजर आएंगी छट के उपर का हिस्सा देखते हैं कि इस तरीके से उपर का जो हिस्सा वो है बना हुआ है तो आप देखेंगे कि इसमें जो stairs है उस पे आपको जो marble है वो पूरी तरीके से लगा हुआ नजर आएगा बढ़िया quality की इसमें आपको जो grill है वो steel की पूरी नजर आएगी और यहाँ पे आपको पूरा ऊपर का जो area है जो stairs के उपर का area है यह पूरा जो covered आपको area मिलेगा यहाँ पे आप देखेंगे कि window जो है वो सारी आपको मिलेंगी अगर हम यहाँ पे देखें तो यह जो row houses बने हुए है यहाँ बगल में भी आपको house बने हुए नजर आएगे और यह पूरा देखेंगे छट का किस तरीके से area है यह जो पूरा मकान है pillars पे बनाया हुआ है और आपको अलग-अलग जो पूरे pillars है वो आपको मिलेंगे बढ़िया इसमें आपको पूरी तरीके से छट पे भी पूरी तरीके से finishing जो है वो नजर आएगी अगर हम इस पूरे area की बात करें तो यह जो घर है यह दुबगगा से मात्र जो है आपको डेर किलोमेटर की distance पे मिलेगा जो बुद्देश और चौरहा है वहाँ से आपको दो किलोमेटर की distance पे मिलेगा और जो आपका यह हरदोई जो दुबगगा से आपको कानपूर रोड जो connect करती है जो बाइपास है वहाँ से आपको मात्र एक किलोमेटर की distance पे मिलेगा आप सामने वह रोड देख रहे होंगे वह जो 33 फिट की आपको पूरी रोड मिलेगी जो एक किलोमेटर की distance पे आपको हरदोई रोड जो आपको कानपूर से दुबगगा वाली रोड है उस पे आपको यह connect करती है तो यह खुबसूरत से मकान दुबगगा के पास है बुद्यो सर भी यहाँ से पास पड़ता है जो रेलवे लाइन है जो बरेली की तरफ जो रे दाइरे में ही जो आपको सारी जो basic communities हैं वो आपको मिलेंगी और यह जो खुबसूरत सा घर है 26 लाग के बजट में आपको यह पूरा जो यहाँ पे कई घर आपको साड़े साथ सो स्केर पिट में आपको मिलेंगे basic communities हमने बताया कि चाहे आपको school हो hospital हो और चाहे जो market हो सारी आपको 500 मीटर के दारे में ही सारी आपको 500 मीटर के दारे में ही आपको मिल जाएंगी अगर हम बात करें इस पे finance की तो यह दाखिल खारी जमीन है इस पे आपको easily पूरा आपको finance हो जाएगा इसमें finance में आपको क किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और बढ़िया सा खुबसूरत सा यह पूरा जो है मकान बना हुआ है हमने आपको यह पूरा घर दिखाया है प्राइस हमने आपको घर का पहले ही बता दिया था अगर यह पूरा घर आपको पसंद आता है आपने देखा है क अगर ये वीडियो हमारा पसंद आया है हमारे ये जो वीडियो इस तरीके के अगर आपको प्रॉपर्टी गरे के पसंद आते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपके बीच में हम बढ़िया वीडियो बेहतरीन वीडियो आपके बीच में लगाता झाल झाल